Hello Everyone, Aaj ke is video में मैं आप सबको बताने वाला हूं कि क्या Tatkal Ticket Cancel होता है, अगर कैंसिल होता है तो इसमें कितना रिफ़ंड आता है, कितना रुपये कटता है, सारा कुछ बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि तत्काल टिकट ये इमीडिएटली बनता है, यानी एक दिन पहले बनता है। जिसको सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वही ये टिकट बनाता है। अदरवाइज़ बहुत लोगों को तो ये टिकट तत्काल टिकट मिलता ही नहीं है, क्योंकि सीटें लिमिटेड होती हैं और टिकट बनाने वाले बहुत ज़्यादा होते हैं। तो जिसको तत्काल टिकट मिल गया तो वो खुशनसीब है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा जाना कैंसिल हो जाता है या फिर कोई प्रॉब्लम आ गया जिस वजह से हम नहीं जा पाते हैं, तो उस वज-, उस वजह से कई लोग सोचते हैं कि मैं इसको कैंसिल करा दूं। तो अब इसमें दो बात आती है, या तो आपकी तत्काल टिकट कंफर्म है या कभी-कभी ऐसा भी होता है कि तत्काल टिकट वेटिंग में बुक हो जाती है। तो अगर आपकी वेटिंग में बुक है तो आप उसको कैंसिल कर सकते हैं, क्योंकि उसको कैंसिल करेंगे तो आपको साठ रुपये या पैंसठ रुपये कट के वापस पैसे आ जाएंगे सारा कुछ। लेकिन अगर आपका तत्काल टिकट फुल कंफर्म है तो उसमें अगर आप कैंसिल करते हैं तो कैंसिल तो हो जाएगी, इसमें कोई ये बात नहीं है कि कैंसिल नहीं होगी, कैंसिल हो जाएगी, लेकिन आपका जो रिफ़ंड है वो रिफ़ंड एक भी रुपये नहीं आएगा। क्योंकि तत्काल का जो नियम है, तत्काल का नियम ये है, अगर आप टिकट को कैंसिल करते हैं तो ये नॉन रिफंडेबल होता है, यानी इसमें आपको एक भी रुपया नहीं मिला मिलेगा। अब इसका जो आपका सीट है वो सीट खाली जाएगी और हो सकता है कि टीटी उस सीट को किसी और को दे दे। तो अ-, तो अगर आपका तत्काल टिकट कंफर्म है तो आपको कोई भी रिफ़ंड नहीं मिलेगा। हाँ, अगर वेटिंग में है तो आपको साठ रुपये या पैंसठ रुपये कट के, अगर स्लीपर में है तो साठ रुपये और एसी में है तो पैंसठ रुपये कट करके आपको रिफ़ंड मिल जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया, आ गया होगा। इस तरह का वीडियो इस चैनल पे आते रहता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank You For Waching this video.